मेरे परिवार जनों, कल से कॉंग्रेस ने एक अलग लाप आरा अपना शुरू कर दिया है। ये कॉंग्रेस के नेता कहते हैं, जितनी आबादी उतना हक। मैं कहता हूँ इस देश में अगर सबसे बड़ी कोई आबादी है, तो वो आबादी गरीब है। और इसलिए मेरे लिए गरीब ही सबसे बड़ी आबादी है, और गरीब का कल्यान यही मेरा मकसद है। मैं सोच रहा था कि पूर्व प्रधान मंत्री मनमोंसी जी क्या सोच रहे होंगे। भारत के पूर्व प्रधान मंत्री मनमोंसी जी तो कहा करते थे कि देश के संसाधनों पर पहला हक माइनोरिटी का है, अलप संख्यकों का है और उसमें भी मुसलमानों का है। अब कॉंग्रेस कह रही हैं कि आबादी तै करेगी कि फैला का हक किसका होगा। यानि क्या अब अलप संख्यकों का हक कॉंग्रेस कम करना चाहती है क्या। और आबादी के ही अहसाब से ही अप्तै होने वाला है तो पहला हक किसका होगा भै किसका होगा। आबादी किसकी ज्यादा है किसका हग होगा जड़ा कॉंग्रेज वाले पस्ता करें क्या आबादी के हिसाब हग मिलेगा क्या तो क्या आलपस संख्यों को कॉंग्रेज हटाना चाहती है क्या तो क्या सबसे बड़ी आबादी वाले हिंदू अब आगे बढ़कर अपने सारे हग ले ले क्या मेरे परिवार जनो मैं पिछले कापी समय से कह रहा हूं और फिर आज दोरा रहा हूं कि कॉंग्रेज पार्टी को अब कॉंग्रेज के लोग नहीं चला रहे हैं कॉंग्रेज के बड़े-बड़े नेता मुँपे ताला लगा के बैटे हैं न उनको पूछा जाता है न वो यह सब देख करके बोलने की हिम्मत करते हैं अब तो कॉंग्रेज को आउट्सोर्स कर दिया गया है कॉंग्रेज को अब ऐसे लोग चला रहे हैं परदे के पिछे लोग ऐसी कमाल कर रहे हैं ऐसे खेल खेल रहे हैं जो देश विरोधी ताकतों से मिले हुए हैं कॉंग्रेज किसी भी किमत पर देश के हिंदूओं को बाट कर भारत को तबाह कर देना चाहती हैं कॉंग्रेज गरीबों को बाटना चाहती हैं मोधी ने पिछले दस सान में सारी योजना ऐसी बनाई ताकि गरीबों में एक आत्मिश्वास पैदा हुआ है और मेरे लिए तो इस देश का गरीब यही सबसे बड़ी जाती है यही सबसे बड़ी बिलादी है अगर गरीब का भला हो गया देश का भला अपने आप हो जाएगा आज तक कॉंग्रेस ने ये खुलासा नहीं किया है कि कॉंग्रेस ने एक दूसरे देश के साथ क्या गुप्त समझोता किया है लेकिन देश देख रहा है इस समझोते के बाद कॉंग्रेस और ज्यादा भारत की बुराई करने में मजा आने लगी है भारत के अच्छी बातों को बुरी तरह पेश करने में मजा रही है ऐसा लगता है जैसे उनका भारत का प्रेम ही कम होता जा रहा है मैं सभी देशवासियों आपको आगाह करता हूँ कॉंग्रेस और उसके सयोगों की इस नई साजीस हमें सतक रहना चाहिए और अगर हक की बात करनी है तो मैं कहूंगा कि इस देश के संसाधनों पर पहला हक भारत के गरीब का है गरीब चाहे वो दलीत हो गरीब चाहे वो पिछडा हो गरीब चाहे आदिवासी हो गरीब चाहे सामान्य वर्ग से हो हमें सबसे बड़ी जाती मेरे लिए गरीब है हमें गरीब की चिंता करनी है हमें गरीब का जीवन बदलना है कॉंग्रेस देश के लोगों में आपसी खाई बढाना चाहती है वैर भाव बढाना चाहती है इसलिए कॉंग्रेस अब पुरी नई भाषा बोलने लगी है